मैं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं Prahar Times. लखनऊ हिंसा मामले में सड़क किनारे आरोपियों के फोटो के साथ बैनर लगाए जाने पर घमासान मचा हुआ है और इलाहाबाद हाईकोर्ट में इसकी आज सुनवाई भी हुई कि आखिर कानून के किस प्रावधान के तहत ये पोस्टर शहर में लगाए गए हैं। पोस्टर लगाए जाने को लेकर इलाहाबाद कोर्ट में आज चीफ जस्टिस गोविंद माथुर और जस्टिस रमेश सिन्हा की बेंच ने आज सुनवाई के बाद फैसला सुरक्षित रख लिया गया है और सोमवार को कोर्ट अपना फैसला सुनाएगी। आपको बता दें कि रविवार छुट्टी का दिन होने के बाद भी इलाहाबाद हाई कोर्ट में आज सुनवाई हुई। हालांकि सुनवाई आज 10 बजे होनी थी, मगर राज्य सरकार की अपील पर 3 बजे तक टाल दी गई थी और राज्य सरकार की तरफ से 3 बजे एडवोकेट जनरल ने पक्ष रखा। वहीं सुनवाई के दौरान पुलिस कमिश्नर और डीएम इस मामले में पेश नहीं हो सके थे, जिनकी जगह पर डीसीपी एडीएम कोर्ट में उपस्थित थे। लखनऊ में बीते 19 दिसंबर को सीएए के विरोध के प्रदर्शन के दौरान हिंसा हुई थी और सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान हुआ था। बहरहाल आरोपियों के फोटो, नाम पता के साथ लखनऊ की सड़कों के किनारे बैनर लगा दिए गए हैं। हिंसा में हुई नुकसान की भरपाई वसूलने की बात योगी सरकार ने की थी। नुकसान की भरपाई करने के लिए आरोपियों के होर्डिंग में फोटो लखनऊ के हजरतगंज चौराहे पर लगा दी गई है। आखिर इस तरह की होर्डिंग आरोपियों के फोटो के साथ लगा देना कितना उचित है? मगर आरोपियों के पोस्टर सड़क किनारे लगाने के मामले में इलाहाबाद कोर्ट ने नाराजगी जाहिर की थी। चीफ जस्टिस गोविंद माथुर की अध्यक्षता वाली खंडपीठ ने इस मामले में स्वतः संज्ञान में लेकर लखनऊ के डीएम व डिविजनल पुलिस कमिश्नर को तलब किया था और पूछा कि कानून के किस प्रावधान के तहत लखनऊ में इस प्रकार के पोस्टर सड़क के किनारे लगाए गए हैं। पोस्टर लगाने की वजह से काफ़ी हंगामा मचा हुआ है। कुछ राजनीतिक लोग भी इस तरह पोस्टर लगाने के खिलाफ है। हिंसा के दौरान कौन दोषी है, सरकार उसकी जांच करे, जो दोषी हो उसे सजा कानूनी तौर पर मिले, ना कि इस तरह से सड़क के किनारे पोस्टर लगाए जाए। बहरहाल इलाहाबाद कोर्ट ने आज फैसला सुनवाई के दौरान सुरक्षित रखा है और सोमवार को कोर्ट अपना फैसला सुनाएगी। तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Prahar Times.
ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।